हलो फ्रेंड्स! आप ये सामने एक दरवाजा देख रहे हैं, दोस्तों, जो की दरवाजा अच्छे से खुलता नहीं है, ये देखें, तो जाके फस जाता है, और इसे मैं जोर से खीश रहूं, तो ये जो है यहाँ पर अटक जाता है, पूरा दिखेंजी दोस्तो टॉप लेवल से आपको दिखा रहा हूँ यह पूरा ही चिप का हुआ है दोस्तो यहां से यह देखिए दोस्तो और यहां नीचे थोड़ा से गैप दिख रहा है बट यह अच्छे से खुलता नहीं बहुत प्राबलम होती है दोस्तो मैं खीच रहा हूं तो इसको मैं पहले खोल लेता हूं दोस्तो उसका दोस्तो इसको मैं छेनी हथोड़ी की मदद से इसकी पूरी कटिंग कर दूँगा यहां पर जिससे की यह फ्री हो जाएगा मेरे चैनल पर दोस्तो प्लंबिंग के साथ साथ इस तरह के कई मल्टी परपस वर्क भी देखने को मिलेंगे अब को अब फ्रेंड्स यह देखिए मैंने चेनी और हथोड़ी की मदद से कितने अच्छे से इसको तोड़के इसको आधा आधा इंच पौना पौना इंच लगभग तोड़ दिया है ये देखिए च्षेनी है थोड़े की मदद से मैंने इसे किया है दोस्तो क्योंकि यहाँ पर देखिए यह पिलर है बीम जिसे हम बोलते हैं खड़ा बीम इसमें क्या यदि में मसीन चलाता दोस्तो तो क्या है ब्लेड का नुक्सान हो जाता और मसीन चलाने से बहुत ही जादा डस्ट भी उड़ता है तो मैंने धार वाली छेनी से इसे बहुत ही अच्छे से इसकी कटिंग कर लिए दोस्तो यह देखिए मैं आपको दर्वाजा लगा के इसली दिखाता हूँ यह देखिए किसी भी प्रकार का दर्वाजा जो है नहीं रुक रहा है और यह देखिए दो दोस्तो बहुत ही अच्छे से दर्वाजा हमारा लग भी जा रहा है दोस्तो देखिए पूरे अच्छे से मिरा धर्वाजा जो है लग चुका है यह अब इसे मैं प्लाश्टर करके और इसको मैं कंपलीट कर लूँँगा दोस्तो इस तरह से आप अपने घर में भी छोटे- अच्छे से लगेगा दोस्तों ये ये दिखे इस तरह से ये लग जाएगा दोस्तों ये कुंडी जो है ये देखे एए मैं इसे सेट कर दूंगा जब मैं इसे प्लास्टर करूंगा और ये मेरा बहुत बढ़िया से कंप्लीट हो चुका है थोड़ा सा दिमाग लगाने से उससे जरूर ले लेता लेकिन यहाँ पर बुज़ूर्ग आदमी रहते हैं और वो मेरे कस्टमर है तो मैंने उनसे कहा अंकल इस काम को मैं कर सकता हूँ वो बोले ठीक है आप कर दीजे और मैंने इस कारे